हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों देखिए, आज हमारे पास HTC की मशीन, तो इसकी हमने पहले कुछ टाइम पहले आपको वीडियो दिखाई होगी जिसमें कि हमने आपको दिखाया था इसके ब्लेड को फिटिंग कैसे कर सकते हैं अगर इसकी ये पत्तियाँ वगैरह उल्टी लग जाए तो। तो दोस्तों इसमें दिक्कत भी थी ये थी कि ये मशीन चल नहीं रही थी, तभी उस भाई ने खोला था। तो इसमें देखिए चार्जिंग लगाते हैं तो चार्जिंग ये दिखाता है, लाइट दिखाता है, लेकिन चार्जर उतारने के बाद ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। तो इसमें ये प्रॉब्लम आ चुकी है दोस्तों, वैसे बिल्कुल नहीं है ये। तो हम इसको फटाफट खोल लेते हैं क्योंकि पहली वीडियो में आपको दिखा दिया था कि कैसे इसको खोलना है। तो देखिए इसके नट वगैरह खोल के इसके ढक्कन को उठा लेंगे। तो उठाने के बाद आपके सामने कुछ ये ऐसे होगा। तो उसके बाद हमें करना क्या है, इसकी मोटर को और प्लेट को बाहर निकाल लेंगे अच्छी तरह, क्योंकि हमें इसको करना है रिपेयर और चेक करना है इसके अंदर क्या खराबी है। तो आपको इसी वीडियो में ये दिखाऊंगा कि इसमें क्या खराबी निकल सकती है और कैसे इसको ठीक कर सकते हैं आप घर पे ही। तो दोस्तों देखिए इसमें क्या हुआ कि दोस्तों इसको खोलना होगा कस्टमर ने, खोलने के बाद उससे इसको चेक किया, उन्होंने उसको दिखा नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो उससे खोलने से क्या होगी, गिरी भी होगी या तो उनसे नए पैकिंग में कई बार डिब्बे आते हैं तो गिर भी जाते हैं ट्रांसपोर्ट पे दोस्तों। तो उसके कारण क्या है कि इसकी एक प्लेट तो थोड़ी सी बैंड लग रही है हमें, क्योंकि नीचे की तरफ जहाँ पे ज़्यादा कंपोनेंट दे रखे हैं और रेड कलर की तार वगैरह लगी हुई है। तो यहाँ पे क्या है कि ये थोड़ी बैंड हो रही है, शायद इसकी भी प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके सेल को भी हम चेक कर लेंगे, इसके सेल के अंदर कितनी वोल्टेज है, थोड़ी बहुत करंट बाकी है कि नहीं है, वो हमें मीटर से चेक करना पड़ेगा। मीटर ले लेंगे दोस्तों, बीस पे रख के, वोल्टेज बीस पे रख के यहाँ पे हमें चेक करना है कि सेल के अंदर इसके कितना करंट है। तो देखिए दोस्तों सेल में कोई भी करंट नहीं दिखा रहा है, बिल्कुल जीरो पॉइंट टेन दिखा रहा है। <clears throat> तो हमें करना क्या है, देखिए दोस्तों इसका सेल हमने चेक कर लिया, सेल में कोई भी वोल्टेज नहीं आ रही है। मोटर चेक कर लेंगे, मोटर चल रही है नहीं चल रही है दोस्तों। तो मोटर वगैरह बाकी ख़राब बहुत कम होती है, जो भी दिक्कत होती है इसके सेल में या प्लेट में चेक होती है। तो हमने क्या किया, इसका सेल निकाल लिया दोस्तों, क्योंकि ये सही तरह चार्ज नहीं था और इसको चार्जिंग लगाते तो ना ही चार्ज हो रहा था। तो इसको बूस्ट करके देख लेंगे, अगर बूस्ट करके दस झटका लगाने से अगर चार्ज हो जाता है तो इसको दोबारा लगा के चेक कर लेंगे, दोबारा चार्ज वगैरह लगा के अगर उससे भी काम ना करे तो फिर हमें यहाँ पे करना है नया सेल को चेंज। तो एक खराबी और मैं बता रहा था कि ये इसकी प्लेट बैंड लग रही है, तो बैंड होने से देखिए इसका जो ये वाला हिस्सा था वो मुड़ चुका है, जिसके कारण ये उसका प्रिंट निकल चुके थे। तो उसको भी यहाँ से अटैच कर लेंगे, अच्छी तरह टोंकर लगा लेंगे, जंपरिंग वगैरह लगा लेंगे, जो भी आपको लगा सकते हो, बाकी सोल्डरिंग लगाने से काम चल जाएगा। तो उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, देखिए दूसरा नया सेल लेना है, नया सेल यहाँ पे फिट कर लेना है। नया सेल को फिट करके फिर इसको चला के देख लेंगे। तो देखिए दोस्तों नया सेल हमने इसमें लगाया है, तो ये देखिए बिल्कुल काम कर रहा है, मोटर चल चुकी है। तो इसमें प्रॉब्लम यही थी, एक तो सेल की प्रॉब्लम थी, जो सेल था इसका काफ़ी पुराना हो चुका था, उसकी वजह से डाउन हो चुका था और इसको बूस्ट भी किया, लेकिन बूस्ट करने के बाद भी एक वर्क नहीं कर रहा था सही तरह। तो इस करके हमने दूसरा सेल भी लगा लिया, इसमें सेम हमारे पास सेल पड़ा था छः सौ एम एच का ही, तो हमने इसमें लगा लिया। लगाने के बाद ये बिल्कुल सही तरह काम कर रहा है। और यहाँ से जो इसके कंपोनेंट लूज हो रहे थे वो भी हमने इसको अच्छी तरह टाइट कर लिया है, जिससे कि ये बिल्कुल सही तरह चार्ज भी हो रहा है और चल भी रहा है। बाकी अब इसको फिटिंग कर लेंगे, जिस तरह हमने इसको खोला था वैसे फिटिंग करना है। फिटिंग करना बिल्कुल आसान है, अगर एक बार आप चीज़ को खोल लेते हैं तो उसको दोबारा आप फिटिंग कर सकते हैं। अगर फिटिंग आपसे ना हो तो आपको एक ध्यान और रखना, आप वीडियो बनाते रहें चीज़ की, वीडियो बनाने से क्या होगा कि जब आप इसको दोबारा फिटिंग करेंगे, अगर आपसे ये चीज़ की फिटिंग ना होगी तो आप उस वीडियो को देखना, आपको जो खराबी दिखेगी कि भी यहाँ से हमसे फिटिंग नहीं हो रही, तो ऐसे ऐसे खोला तो वैसे इस तरह आप उसको फिट कर सकते हैं दोस्तों। तो बाकी इसको अच्छी तरह फिट कर लेंगे, नट वगैरह लगा के, जहाँ से नट वगैरह खोल लेते हैं और जो इसकी बॉडी वगैरह थी अच्छी तरह फिट करके इसको चालू कर लेंगे। तो हमने इसको फिट कर लिया देखिए दोस्तों। तो इसमें चार्जिंग भी हो रही है, बाकी बैटरी डाउन हो चुकी है, हमने काफ़ी देर इसको चला के रखा। तो क्योंकि नए सेल वैसे भी ज़्यादा चार्ज नहीं होते हैं, वो डाउन ही होते हैं थोड़े बहुत। तो जो बनाते हैं उस टाइम जो करंट होता है वही होता है दोस्तों, उसके अलावा कोई भी करंट नहीं होता, उसको चार्जिंग लगाना पड़ता है। बाकी इसको चार्ज लगा के रख लेंगे, एक डेढ़ घंटे में इसको चार्ज लगाएंगे, फिर इसको चला के देखेंगे कितनी देर तक चलता है दोस्तों। अगर सही चलेगा ठीक है दोस्तों, अगर बैटरी पैक कम होगा तो दूसरा बड़ा सेल डालेंगे दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना दोस्तों।